भाई साहब, अगर मैं आपसे कहूँ कि एक बहुत बड़ी टोकरी है, उस टोकरी में कई भिन्न भिन्न प्रकार की सब्जियाँ ऐसे ही पड़ी हुई हैं, उसमें कुंदरू पड़ा हुआ है, आलू पड़ा हुआ है, बैगन पड़ा हुआ है और पपीता भी पड़ा हुआ है, फ्रूट सब्जी सब मिक्स पड़ा हुआ है, तो आप क्या कहोगे? हाँ, बहुत सारे फल और सब्जी मिक्स पड़े हुए हैं। लेकिन अगर उसमें से मैं सबको छांट छांट के अलग कर दूं तो आप ये कह सकते हो ना थोड़ी देर बाद, अगर उनका वेट कर लो कि ये 100 ग्राम हमारे पास क्या बोलते हैं कुंदरू था, हमारे पास 1 किलो आलू थे, अगर उनको अलग अलग करके एक सही तरीके से अरेंज कर दो तो ये बात बोल सकते हो ना, बोल सकते हो ना। बस यही तो है हमारा information system. Information system या सॉफ्टवेयर क्या करता है? इंटरनेट से हर तरफ से कोई भी कंपनी बहुत सारा डेटा को इकट्ठा कर रही है, या उनके जो सिस्टम्स हैं, उनके जो सर्वर्स हैं, वो बहुत सारे डेटा को इकट्ठा कर रहे हैं। और वो जो डेटा इकट्ठा होता है वो एक तरीके से रॉ फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है? रॉ फॉर्म में होता है। उसका कोई भी मीनिंगफुल मतलब नहीं होता है। तो उसको मीनिंगफुल मतलब दिया कैसे जाता है? उसको मीनिंगफुल मतलब दिया जाता है information system की मदद से। ये information system और उसमें प्रेजेंट सॉफ्टवेयर उस रॉ डेटा को एक मीनिंगफुल डेटा में कन्वर्ट करते हैं, और जब ऐसा हो जाता है तो हमारा क्या हो जाता है, वो एक इंफॉर्मेटिव डाटा हो जाता है जिसका हम लोग यूज करते हैं। और आज हम लोग cyber security में इसी information system और सॉफ्टवेयर को पढ़ने वाले हैं। पूरी playlist का लिंक description में है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। देखो, डेफिनेशन से अगर बात करें, an information system is defined as the software that help to organize and analyze data. Definition भी हमें यही कहती है कि information system का इस्तेमाल सॉफ्टवेयर की मदद से होता है, मतलब ऐसा सॉफ्टवेयर जो हमारे डेटा को ऑर्गेनाइज कर रहा है और ज़रूरत पड़ने पे एनालाइज भी कर रहा है। मतलब हमें जिस तरह की डेटा की ज़रूरत है वो हमें वापस रिट्राइव करके भी दे रहा है। ये हमारा information system करता है या सॉफ्टवेयर, क्योंकि सिस्टम के अंदर ही सॉफ्टवेयर हमारा इंस्टॉल्ड है। ठीक है, अब इसके दो वर्ड होते हैं, I S information system. Information माने वेल स्ट्रक्चर्ड डाटा, मतलब जो भी रॉ डेटा आया था हमारा उसको हमने एक सही तरीके से अरेंजमेंट कर दिया। मान लीजिए कई सारे नाम आए थे, कई सारे फ़ोन नंबर आए थे, कई सारे एड्रेसेस आए थे, तो किस नाम के पर्सन का क्या एड्रेस है और उसका क्या मोबाइल नंबर है और उसके क्या इंटरेस्ट हैं, वो क्या लेना चाहता है, या कोई भी प्रोडक्ट अगर वो सर्च कर रहा हो, तो जैसे हम लोग नहीं कभी बहुत कुछ सर्च करते हैं, मैंने मान लीजिए आज वॉशिंग मशीन सर्च किया तो मुझे वॉशिंग मशीन के एड्स आने लगे। एक तरीके से ये काम कौन कर रहा है? information system कर रहा है। हमारी कुकीज़ को सेव करके हमको उसी प्रकार के एड्स को सर्व किया जा रहा है जो हम लोग सर्च करते हैं। तो ये कंपनी में कोई बंदा मैनुअली तो करेगा नहीं, एक सॉफ्टवेयर, एक सिस्टम सेट है information system, जो ये सबको देखता है, एनालाइज करता है, अपने हिसाब से इन सब चीज़ों को सेट करता है, और इस सारे ओवरव्यू पे लोग जो कंपनी के होते हैं वो नज़र रखते हैं। तो हमारा इंफॉर्मेशन क्या है? हमारा वेल स्ट्रक्चर्ड डेटा और मीनिंगफुल डेटा जो काम कर सके। अब खाली किसी को, किसी के पास सिर्फ मेरा नाम है तो क्या मतलब है उसका? अगर नाम के साथ उसका मेरा एड्रेस भी है और फ़ोन नंबर भी है तो एक तरीके से मीनिंगफुल डेटा बन रहा है, मतलब वो मुझ तक कॉन्टेक्ट कर सकता है। दूसरा सिस्टम, एक ऐसा सिस्टम होगा जिसमें हार्डवेयर भी होंगे और सॉफ्टवेयर भी होंगे, और ये हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर क्या कर रहे होंगे, मेरे डेटा को सेव कर रहे होंगे, वेल स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में उनको ऑर्गेनाइज भी कर रहे होंगे। अब देखिए होता क्या है, सबसे पहले इसको समझते हैं। इनपुट, इनपुट क्या, डेटा आ रहा है, रॉ डेटा आ रहा है, रॉ डेटा आ रहा है। आया कहां कहां से आया? डेटा कई सारे सोर्सेस से आया। वो सोर्सेज इंटरनल भी हो सकते हैं और वो सोर्सेज एक्सटर्नल भी हो सकते हैं। इंटरनल एक्सटर्नल दोनों सोर्सेज हो सकते हैं। और वो कहां पे जाके सेव हो गया, हमारे डेटा स्टोरेज में जाके सेव हो गया। अब जब भी एंड यूजर कुछ सर्च करता है या इस तरीके से किसी को नीड होती है कंपनी के अंदर, तो क्या करता है, पहले डेटा जो है वो प्रोसेस में जाता है, पहले वो कंपाइल होता है, मतलब डेटा जो है रॉ डेटा उसको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट किया जाता है, या फिर कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है उसके साथ जोड़ा जाता है, फिर उसको एनालाइज करते हैं कि आखिर हमें इस चीज़ की ज़रूरत कहाँ पे है, हमें इस डेटा को कहाँ पे रिप्रेजेंट करना है, कहाँ पे भेजना है और इस डेटा के साथ क्या करना है, अगर ऐड भी दिखाने हैं तो किस तरह के दिखाने हैं, क्या सर्च किया था इसने, ठीक है। फिर एनालाइज करके हमारा आउटपुट जो होता है वो मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट होके एंड यूजर तक पहुंच जाता है। तो ये हमारा सिस्टम जो है वो पूरा information system के अंदर फॉलो होता है। लेकिन अब ये बात आती कि जो हमारा information system है उसके कंपोनेंट्स क्या-क्या होंगे, क्योंकि paper में कभी-कभी ये भी पूछ दिया जाता है कि information system के कंपोनेंट्स को बताइए। तो अगर information system के कंपोनेंट्स की बात करें तो सिस्टम रिसोर्सेज, मतलब कि कुछ पीपल हैं, कुछ पीपल हैं जो कि स्पेशलिस्ट हैं, जो कि डेटा को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या फिर उसका एल्गोरिथम बना रहे हैं। एंड यूजर है जिसको उस डेटा की जरूरत है या जिस तक उस डेटा को पहुंचाया जा रहा है या फिर जो यूज कर रहा है हमारे, मतलब किसी भी चीज़ जो यूज कर रहा है, हम लोग एड रिप्रेजेंट करा रहे हैं, तो जो भी कोई सर्च कर रहा था या यूज कर रहा था वो क्या है, हमारा एंड यूजर है। हार्डवेयर, हमारे कीबोर्ड हो गए, माउस हो गया, हमारा सिस्टम हो गया, जो भी फिजिकल डिवाइस यूज कर रहे हैं वो हमारी हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर हमारे कुछ स्पेसिफिक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो सकते हैं जिनकी मदद से, ऐसे सॉफ्टवेयर हो सकते हैं जिनकी मदद से हम अपने पूरे एप्लीकेशन को बिल्ड करें और उसको दिखाएं, मतलब एक स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर। और सिस्टम सॉफ्टवेयर तो हमारा जानते ही हैं हम लोग, ऑपरेटिंग सिस्टम ऐसा। डेटा जो हमारे इनपुट की तरफ आ रहा है और इन सबको मैनेज करने के लिए हमें एक नेटवर्क की जरूरत भी पड़ेगी, और वो नेटवर्क क्या है हमारा, इंटरनेट। कई जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनके अंदर इंट्रानेट भी होता है, मतलब इनसाइड अ बिल्डिंग खाली वहीं के लोग कनेक्ट होते हैं, वो इंट्रानेट, और ये हमारा इंटरनेट। अब सिस्टम में एक्टिविटीज क्या होती हैं, इनपुट भी आ रहा है, उस इनपुट को स्टोर भी किया जा रहा है, उसको प्रोसेस करके मीनिंगफुल डेटा में भी कन्वर्ट कर रहे हैं, आउटपुट भी आ रहा है, और जब इतना सब हो रहा है तो भाई सेंट्रल और मेंटेनेंस, मतलब मेंटेनेंस तो आएगा ही आएगा। जब किसी भी चीज़ को हम लोग बना रहे हैं तो उसमें मेंटेनेंस आना आना है और उसको एक जगह स्टोर करना करना है। तो ये पूरा information system एंड सॉफ्टवेयर था, ये information system का भी पार्ट है और cyber security का भी पार्ट है। अगर ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और मैं अभी थोड़ी देर के लिए साइड में हट रहा हूँ, आप पॉज करके इसको अपने तरीके से नोट डाउन कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day. पूरी playlist description में आप देख सकते हैं। Bye bye, thank you.